यहाँ तो हम लोग लड़ाई लड़ रहे हैं सरकार से।
हम्म।
वो NitishKumar के गला में घंटी बांधे हैं तो हम स्वागत करेंगे, आइए एकदम। कैसा सुशासन, उप मुख्यमंत्री का भाई किसी को जबरदस्ती जमीन घेर रहा है।
हम्म। हम्म।
आज ट्रिपल मर्डर, डबल मर्डर, बीस गोली, पंद्रह गोली आपका चैनल दिखा रहा था।
हम्म।
दारू के शीशी एकदम फेंकल है जहां तहां। तो क्या है सुशासन ये, ये बताइए, कैसा सुशासन इसको कहते हैं? और एक बात आओ बता दे रहे हैं, अभी JDU में एक दूसरा के छीला छीली भी चल रहा है। आरसीपी सिंह उसको छीलना चाह रहा है, NitishKumar आरसीपी सिंह को छीलना चाह रहा है, ललन सिंह भौं भौं को छील दिया, यही सब चल रहा है। सप्लायर सिंह जो,
तो आपका कहना है जो एक दूसरे में ही सब लड़ रहा है।
ivtv देखता है इंडिया।
बिहार सरकार पर इन दिनों बिहार सरकार के मंत्री और सत्ता दल के विधायक ही आरोप लगा रहे हैं। हमारे साथ बातचीत करने के लिए bantu singh जी हैं, बात करेंगे। बंटू जी, विपक्ष का काम तो आरोप लगाना है, लेकिन सत्ताधारी दल के लोग ही और साथ ही मंत्री MADAN SAHNI अफसरशाही का हवाला देते हैं, जो अफसर उनकी कुछ भी नहीं सुनते हैं, भ्रष्टाचार पूरी तरह से संलिप्त है और कल कैबिनेट का मीटिंग हुआ, उनमें भी वो शामिल नहीं हुए, क्या कहेंगे?
अब कहने और करने को बच क्या गया है अंशु जी, हम्म?
हम्म, हम्म,
जिसको कोई शर्मे नहीं है तो उसको क्या कहा जा सकता है? माननीय मुख्यमंत्री जी को कुछ शर्म है? अब तो आओ काला चश्मा लगा लिए हैं तो उनको तो कुछ नजर नहीं आएगा।
हम्म,
उस सबको देखेंगे उनका आंख कोई नहीं देखेगा, हैं?
हम्म, हम्म,
ऐसे तो आंख में आंख मिलाता है ना, तो ऐसे तो काला चश्मा लगा के अब आ गए।
हम्म।
आप बताइए कि ऐसा आज तक हुआ है क्या? विधायक कह रहे हैं
पोस्टिंग का खेल चल रहा है।
कि मंत्री पैसा खा रहा है, मंत्री कह रहा है कि अफसर पैसा खा रहा है, अफसर कह रहा है क्या कि हम ऊपर पैसा पहुंचाते हैं। क्या है भाई? एगो विधायक बोले तो ना, कितना विधायक बोले?
हम्म,
ज्ञानेंद्र सिंह ज्ञानू तो एकदम सीमा पार करके बोल दिए। एक बात बताइए आप हमको, जहां का राजा अगर ईमानदार रहेगा तो सेनापति भी ईमानदार होगा और मंत्री भी ईमानदार होगा और कार्यकर्ता भी ईमानदार होगा, यानी कि जो सिपाही होता है वो भी ईमानदार होगा।
हम्म, हम्म,
तो इससे आप पकड़ लीजिए कि राजा बहुत बड़ा है। गेंदरा पी के घी पी रहे हैं माननीय मुख्यमंत्री जी, गेंदरा ओढ़ लिए हैं और चुपचाप घी पीते हैं, उसके बाद दिखाते हैं कि हम तो भाई गेंदरा वाले आदमी हैं।
बंटू जी, लगातार प्रशासन का हवाला दिया जाता है, लेकिन रामप्रीत पासवान जो मंत्री हैं उन्होंने भी कहा है जो अफसर सही में भ्रष्ट हैं।
तो ऐसे में मतलब आप लोग को अब किस रूप में घेरेंगे सरकार को?
कैसा सुशासन?
हम्म।
उप मुख्यमंत्री का भाई किसी को जबरदस्ती जमीन घेर रहा है।
हम्म।
आज ट्रिपल मर्डर, डबल मर्डर, बीस गोली, पंद्रह गोली आपका चैनल दिखा रहा था।
हम्म।
दारू के शीशी एकदम फेकल है जहां तहां, आप ही लोग ना दिखा रहे हैं।
हम्म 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 हम्म।
तो क्या है सुशासन ये बताइए, कैसा सुशासन इसको कहते हैं?
हम्म।
सब कुछ तो खुलेआम चल रहा है जी। अगर नहीं चलता, एगो विपक्ष बोलता तो एगो बात रहता अंशु जी कि हाँ विपक्ष तो ऐसे ही बोल रहा है।
हम्म।
विपक्ष जो हमारे नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी जी बोले आज तक कि आरसीपी टैक्स लगता है, देख रहे हैं खुलेआम। और एक बात आओ बता दे रहे हैं, अभी JDU में एक दूसरा के छीला छीली भी चल रहा है।
मतलब
छीला छीली नहीं जानते हैं?
हम्म।
छीला छीली हम लोग के मगहिया भाषा है।
हम्म।
उसको छील देना तो उसको छील देना, माने छील देने का मतलब जनता समझ जाएगा, आपको बाद में समझा देंगे हम, समझ गए ना।
हम्म। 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 हम्म।
तो छीला छीली चल रहा है।
हम्म।
आरसीपी सिंह उसको छीलना चाह रहा है, NitishKumar आरसीपी सिंह को छीलना चाह रहा है, ललन सिंह भौं भौं को छील दिया, यही सब चल रहा है। सप्लायर सिंह जो,
तो आपका कहना है जो एक दूसरे में ही सब लड़ रहा है।
हाँ, आप बयान से समझिए कि मंजीत सिंह जो है सो कि NitishKumar जी के पास है, और आरसीपी सिंह बयान क्या दे रहे हैं नहीं जान रहे हैं?
हम्म। हम्म। हम्म।
सुने ना बयान, आप ही लोग तो बयान लिए हैं कि वो हमारे पार्टी में नहीं है, इसे उसे, और वह लेके दिए, ये क्या हो गया?
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
तो आपको तो पता चल रहा है।
नहीं तो बंटू जी, अब मंजीत सिंह का नाम लिया आप, तो मंजीत सिंह महेश्वर सिंह के पर तो जाल आप लोग भी फेंके, लेकिन कारगर तो नहीं हो पाए आप लोग।
हम लोग जाल उल नहीं फेंकते हैं, हम लोग ये सब काम नहीं करते हैं।
जाल फेंकना मतलब अपने पार्टी में, आपके पार्टी में शामिल होने की पुष्टि हुई थी।
वो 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 हमारे पास आए तो हमने स्वागत किया, वो वहां चले गए, हमको क्या लेना देना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
महेश्वर जी आज भी हैं, आ रहे हैं पार्टी में, सम्मिलित हो रहे हैं एकदम।
हम्म। महेश्वर जी आ रहे हैं। हम्म।
जो उनका जो इच्छा था उनको भाई घेरा घेरी, अब क्या लोभ दिया गया क्या नहीं दिया गया भगवान जाने।
हम्म।
वो तो तेजस्वी से मिल के तेजस्वी भाई ट्विटर पर अपना तेज रफ्तार तेजस्वी सरकार सब लिखे, अब उनका मन जाने।
हम्म।
हम तो कोई पॉइंट नहीं नहीं दे रहे हैं कि नहीं हमको जबरदस्ती बुलाया गया, हमको तेजस्वी जी बुलाएं, फलना बुलाएं, चिलना बुलाएं, ये तो नहीं हुआ।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो, तो नीतीश जी ने उनको देखे कि रातों रात लेसी सिंह को भेजें, जयकुमार बाबू को भेजें, किसको किसको भेजें, हम लोग तो किसी को नहीं भेजे।
हम्म। हम्म।
उसमें क्या कहना है?
अंतिम सवाल बंटू जी, MADAN SAHNI कैबिनेट का जो मीटिंग होता है तो अक्सर देखा जाता है सभी मंत्री को उपस्थित होना अनिवार्य है, चाहे एजेंडा रहे चाहे ना रहे, कैबिनेट मीटिंग में सभी मंत्री रहते हैं। लेकिन कैबिनेट मीटिंग की आ, को छोड़ के वो दरभंगा चले गए, तो ऐसे में RJD की तरफ से उनके लिए क्या बयान रहेगा, क्योंकि लगातार RJD भी आ, लगा सवाल उठाते रहिए, लेकिन मंत्री का सवाल उठाना काफ़ी अहम माना जाता है। RJD ऐसे MADAN SAHNI के लिए आ, क्या सवाल, मतलब क्या कुछ कहना चाहेगी?
हम तो यही कहना चाहेंगे कि एकदम जो है सो जो अन्याय कर रहे हैं उसके खिलाफ आप लड़ाई लड़िए।
हम्म।
ये आपका बहुत बढ़िया सुंदर कदम है कि आपने कहा कि इतना बड़ा बंगला में रह के हम खाली बंगलागिरी करेंगे, आदत लगाएंगे।
हम्म। हम्म।
ये बहुत सुंदर उनका स्टेप है। कोई भी तो आगे निकलना पड़ेगा ना।
हम्म।
इन लोग में मच रहा था कि बिलाई के गला में के घंटी बांधता है, तो आगे MADAN SAHNI जी।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब तो वो भी बोले हैं कि बहुत सारे मंत्रियों का यही हाल है, सब लोग यही कहते हैं।
हम्म। हम्म।
अगर जिसको कुछ शर्म बचा होगा तब भी मंत्री पद में रहेगा, जो बेशरम होगा, खुद MADAN SAHNI बोले हैं, बयान है उनका, बेशरम होगा तो वो अपना रहेगा।
हम्म। हम्म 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 बयान है। हम्म। हम्म।
तो MADAN SAHNI तो बिला NitishKumar के गला में घंटी बांध दिए हैं।
हम्म।
अब देखिए और कौन कौन जो है सो कि गला में घंटी बांधता है। ये लोग खाली अति पिछड़ा ये सब का राजनीति करते हैं। देखिए इन लोग, इन लोग को कैसे दबा के इनका अफसर NitishKumar का अफसर रखता है।
हम्म।
इन लोग के जो NitishKumar का जो अफसर लोग है, चार पांच गो जो, इन लोग का सबका जांच होना चाहिए। सबका विदेश में अकूट संपत्ति है, अकूट, बहुत भारी संपत्ति सबका है।
हम्म। हम्म।
सब लोग चुनाव में पैसा देते हैं, चुनाव आता है तो।
मदन MADAN SAHNI को RJD में आने के लिए आप लोग प्रेरित करेंगे?
अब तो वो तो ये बात तो हम अभी उनका इच्छा पर निर्भर करेगा। यहाँ तो हर समय दरवाजा खुला रहता है, चौबीसों घंटा, जिसको आना है आइए, है कि नहीं?
हम्म। हम्म। हम्म, लेकिन इस तरह की बातें उठ रही हैं तो क्या इसके लिए आप कहेंगे जहाँ आइए स्वागत है हमारे?
काहे नहीं, एकदम स्वागत है, स्वागत है एकदम।
हम्म।
आएंगे, आना चाहेंगे तो काहे नहीं आएंगे। पहले तो RJD में थे वो, उनकी राजनीतिक तो यहीं से अथी हुई है।
हम्म। बड़ा बयान दे रहे हैं आप, तो आने के लिए उनके लिए।
तो बड़ा बहन का है तो क्या दिक्कत है? कहा आने का मन रहेगा तो हम क्या कहें कि नहीं आइए, आए तो रखे।
हम्म।
यहाँ तो हम लोग लड़ाई लड़ रहे हैं सरकार से।
हम्म।
वो NitishKumar के गला में घंटी बांधे हैं तो हम स्वागत करेंगे, आइए एकदम।
हम्म। ये हमारे साथ bantu singh जी थे, लेकिन इन्होंने MADAN SAHNI जी से आग्रह किया है, अगर आप सच में सिस्टम के खिलाफ लड़ना चाहते हैं तो आप हम लोग के साथ आइए और मजबूती से लड़ा जाएगा।